बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। DESI TV USA से क्रिकेट विकेट के साथ मैं हूं iqra Hafeez। Pakistan women's team ने टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2024 के लिए रैंकिंग की बुनियाद पर क्वालिफाई कर लिया। आईसीसी की जानिब से वर्ल्ड कप 2024 के लिए बराह रास्त क्वालिफाई करने वाली टीमों का ऐलान कर दिया गया है, जिसके तहत Pakistan women's team T twenty world cup की छः टॉप टीमों और मेज़बान मुल्क के बाद बेहतर रैंकिंग की टीम करार पाई। आईसीसी के मुताबिक टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के लिए आठ टीमों ने बराह रास्त क्वालिफाई किया है, जबकि दो टीमें ग्लोबल क्वालिफायर से आएंगी। आठ टीमों ने जनूबी अफ्रीका में होने वाले टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप की बुनियाद पर क्वालिफाई किया। हर ग्रुप की टॉप तीन टीमों ने बराह रास्त क्वालिफाई किया है। ग्रुप वन से ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड और इंग्लैंड ने बराह रास्त क्वालिफाई किया, जबकि ग्रुप टू से इंग्लैंड, भारत और वेस्ट इंडीज़ ने बराह रास्त क्वालिफाई किया। बांग्लादेश ने मेज़बान की हैसियत से वर्ल्ड कप के लिए क्वालिफाई किया, जबकि पाकिस्तान इन टीमों के बाद बेहतर रैंकिंग पर मौजूद टीम है। साबिक कप्तान Shahid Afridi ने पेशावर ज़ल्मी के कप्तान Babar Azam से मुतल्लिक गुफ्तगू में कहा है कि Babar एक अच्छा प्लेयर है, लेकिन बतौर match finisher Babar ने अब तक खुद को साबित नहीं किया। Shahid Afridi ने 26 फरवरी को पेशावर और लाहौर के दरमियान होने वाले मैच से मुतल्लिक गुफ्तगू की। साबिक कप्तान ने Babar की परफॉर्मेंस पर बात करते हुए कहा है कि इसमें यह खासियत है कि Babar विकेट पर खड़े रहकर दूसरे खिलाड़ियों को खिला सकता है, क्योंकि Babar सेट होने में कुछ वक्त लेता है। इसमें कोई शक नहीं कि Babar वर्ल्ड का नंबर वन प्लेयर है, इस मुल्क की पहचान है, लेकिन एक चीज़ Babar के डिवेलियर और विराट कोहली के लेवल पर आने में रुकावट बनती है, वो फिनिशिंग है। बतौर match winner Babar ने अब तक खुद को साबित नहीं किया। मेरी ख्वाहिश है कि Babar match finisher बनकर मैच को ख़त्म करे। Shahid Afridi के बयान पर Babar के दोस्त और पाकिस्तानी प्लेयर इमामुल हक ने भी अपना मौक़िफ़ बताया कि Babar का दोस्त हूँ, लिहाजा हमारे डिस्कशन में भी ये चीज़ आती है कि Babar भी उस चीज़ को तस्लीम करता है कि जिस तरह वो इतनी क्रिकेट खेल चुका है तो वो मैच को ख़त्म भी करके जाए। गुज़श्ता साल कतर में होने वाले फुटबॉल वर्ल्ड कप की ट्रॉफी उठाने के बाद अर्जेंटाइन के स्टार फुटबॉलर लियोनेल मेसी ने एक और एजाज़ अपने नाम कर लिया। उन्होंने ये एजाज़ दूसरी बार हासिल किया। Men's footballer of the year की कैटेगरी में फ्रांस के एम्बापे, करीम बेंजेमा और लियोनेल मेसी के माबैन सख्त मुकाबला था। ताहम मेसी ने हरीफों को पीछे छोड़ते हुए साल के बेहतरीन फुटबॉलर का अवार्ड अपने नाम कर लिया। अवार्ड जीतने के बाद मेसी ने कहा कि यह हैरत अंगेज़ है, ये एक ज़बरदस्त साल रहा, मेरे लिए एजाज़ की बात है कि मैं यहाँ हूँ और ये अवार्ड जीता। साथी खिलाड़ियों के बगैर ये मुमकिन नहीं था। मेसी ने मज़ीद कहा कि मैंने अपना ख्वाब पूरा कर लिया जिसकी मैं इतने अरसे से उम्मीद कर रहा था। बहुत कम लोग इसे हासिल कर पाते हैं और मैं खुशकिस्मत हूँ। दूसरी जानिब बार्सिलोना की एलेक्सिया पोटेल्स की women's player of the year का अवार्ड मिला। इसके अलावा अर्जेंटाइन के एमिलियानो मार्टिन साल के बेहतरीन गोलकीपर का अवार्ड ले उड़े, जबकि वुमेन में ये अवार्ड इंग्लैंड की मैरी एर्पिस ने हासिल किया।
अब तक के लिए इतना ही है। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहें desi TV USA या विजिट करें हमारी वेबसाइट desitvusa.com।